स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज हमारे पास खड़ी है Hyundai i20 ये हमारे सामने जो है इसका स्पोर्ट ऑप्शनल वेरिएंट आज खड़ा है। आज के इस वीडियो में जो है हम डिटेल में बात करने वाले हैं कि ये ऑप्शनल वेरिएंट आपको क्या कुछ ऑफर कर देता है और क्या कुछ आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा अगर आप इसको नॉर्मल स्पोर्ट वेरिएंट से अगर आप कंपेयर कर रहे हो। उसके अलावा दूसरी चीज़ इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि प्राइस डिफरेंस कितना है स्पोर्ट और स्पोर्ट ऑप्शनल वेरिएंट के अंदर। तो वीडियो को जो है आप पूरा ज़रूर से देखना, तभी आपको सारी चीज़ें ऑप्शनल वेरिएंट के बारे में जो है इस वीडियो में जानने के लिए मिलेगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को कर लेते हैं शुरू। उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो दो मिनट लगा के चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन जो है ईजिली देखने के लिए मिल जाए। तो सबसे पहले मैं आपको इस वेरिएंट की चाबी दिखाता हूँ, फिर बात करेंगे ex-showroom प्राइस की, प्राइस डिफरेंट आपको कितना देखने को मिलेगा। उसके बाद हम जो है देखेंगे एक्सटीरियर में, फिर चलेंगे इंटीरियर में, और उसके बाद जो है आप डेफिनेटली डिसाइड कर सकते हो कि क्या आपको ऑप्शनल वेरिएंट के ऊपर जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। चाबी मैं आपको इस वेरिएंट की दिखा देता हूँ। चाबी आप देख लो बिल्कुल सेम जैसे नॉर्मल स्पोर्ट वेरिएंट के अंदर आती है वैसी कुछ आपको चाबी मिल जाती है। सामने की तरफ आपको तीन बटन्स दिए गए हैं, लॉक, अनलॉक और बूट रिलीज करने का। फ्लिप की का ऑप्शन आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा और पीछे बात करोगे तो टिपिकल Hyundai का लोगो आपको मिल जाता है। और जो दूसरी चाबी है वो आपको मैनुअल देखने को मिलती है, उसके अंदर रिमोट वगैरह का ऑप्शन नहीं आता है। तो ये चीज़ जरूर है, कॉस्ट कटिंग जरूर से जो है की गई है। उसके अलावा मैं आपको इस वेरिएंट के ex-showroom प्राइस के बारे में बताता हूँ। ये वाला वेरिएंट आपको ex-showroom कॉस्ट करने वाला है eight lakh seventy three thousand rupees on road के लिए। आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, साथ में आपको डीलरशिप की कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। अगर आपका प्लान बनता है Hyundai के किसी भी प्रोडक्ट के लिए तो डेफिनेटली आप डीलरशिप को आप जो है रीच आउट कर सकते हो। उसके अलावा अब मैं आपको बताता हूँ कि प्राइस डिफरेंस कितना है स्पोर्ट और स्पोर्ट ऑप्शनल में। तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये स्पोर्ट ऑप्शनल वेरिएंट आपको कॉस्ट करेगा ex showroom eight lakh seventy three thousand rupees. और सेम चीज़ अगर मैं आप स्पोर्ट वेरिएंट के लिए आपको बताऊं तो वो वाला वेरिएंट आपको कॉस्ट करता है eight lakh thirty eight thousand rupees. तो मोटा मोटा लगा के चलो पैंतीस हज़ार रुपये का डिफरेंस है स्पोर्ट और स्पोर्ट ऑप्शनल के अंदर। अब देखते हैं कि ये पैंतीस हज़ार रुपये के डिफरेंस में ये ऑप्शनल वेरिएंट आपको क्या कुछ एक्स्ट्रा ऑफर कर देता है। फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप ये कलर देख के बताओ कमेंट में आपको कैसा लग रहा है i20 के ऊपर। डार्क कलर है, डार्क ब्लू आप इसे बोल सकते हो। ब्लैक कलर प्रॉपर नहीं है, आपको डिफरेंस जो है दिख ही जाएगा। एज अ ऑप्शनल वेरिएंट क्या कुछ ऑफर करता है, आइए सब चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। सेंटर में आपको Hyundai का लोगो देखने को मिल जाएगा सिल्वर फिनिश के अंदर, बिल्कुल सेम है, यहाँ पे कोई भी बदलाव नहीं है। और जो ग्रिल आपको देखने को मिलेगी वो भी बिल्कुल डिट्टो सेम देखने को मिलती है जो कि नॉर्मल स्पोर्ट वेरिएंट के अंदर आती है। सामने की तरफ आपको नंबर प्लेट के लिए जो है स्पेस दी गई है और यहाँ पे आपको जो है इसका लॉक वाला हॉर्न देखने को मिल जाएगा। वैसे इसके अंदर डुअल सेटअप हॉर्न देखने को मिलता है। एक बार मैं आपको लॉक अनलॉक करके दिखा देता हूँ, आपको एक बार आइडिया लग जाएगा ओवरऑल। तो ये चीज़ आप देखो, मैं आपके सामने लॉक वाला बटन तो इस तरीके का और अगर आप अनलॉक वाला बटन करोगे तो इस तरीके से जो है ये साउंड करता है। बाकी हम लॉक कर देते हैं। उसके अलावा नीचे बात करोगे तो यहाँ पे आपको जो है सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट इसकी देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा कभी कार खराब हो जाती है, टो करना चाहते हो तो उसका ऑप्शन आपको इस जगह पे दिया गया है। इस कैप को निकालने के बाद जो है आप टो कर सकते हो। आ, सामने की तरफ आपको डीआरएल्स वगैरह देखने को मिल जाएंगी। जलने के बाद कैसी लगती है वो आप वीडियो के रनिंग शॉट में एग्जैक्ट देख लेना। एक्टिव एयर वेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे और जो हेडलाइट्स है अपने स्पोर्ट ऑप्शनल वेरिएंट की वो आपको इस तरीके से देखने को मिलेंगी। रिफ्लेक्टर सेटअप है हेलोजन बल्ब के साथ। नीचे आपको जो है इसकी पार्किंग लाइट देखने को मिल जाती है। इंडिकेटर्स आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ में एक और स्पेशल चीज़ है अपने इस ऑप्शनल वेरिएंट के अंदर, इसके अंदर आपको जो है अपनी ऑटोमेटिक हेडलाइट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ आपको सामने की तरफ मिलेगी। कट एंड क्रीजेस अच्छे खासे आपको दिए गए हैं ताकि शार्प लुक कहीं ना कहीं गाड़ी का निकल के आए। बाकी सामने की तरफ आप देख के बता सकते हो बोनट आपको कैसा लग रहा है। और उसके अलावा सामने की तरफ बात करोगे तो यहाँ पे आपको जो है इसके दो वाइपर देखने को मिल जाते हैं, सेम दो वॉशर दिए गए हैं। इस साइड से अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो। उसके अलावा जो इसका ए पिलर है वो आपको जो है इसके अंदर बॉडी कलर देखने को मिलता है। अगर आप ऑप्शन चाहते हो तो अपने स्पोर्ट ऑप्शनल के अंदर आपको dual-tone का ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसके अंदर आपके पिलर, अपने ओ आर वी एम्स और जो roof है वो पियानो फिनिश के अंदर आएगी। तो उसके लिए भी अगर आप जा सकते हो अगर आपका प्लान बनता है। उसके अलावा एक और छोटी सी चीज़ दिखाता हूँ, आप इस साइड से देख लो। जैसे कि मैंने आपको स्पोर्ट वेरिएंट के अंदर दिखाया था, सेम चीज़ आपको यहाँ पे भी मिल जाती है। पियानो फिनिश में जो है रनिंग बोर्ड पे इंसर्ट्स जो है दिए गए हैं और सेम उसके ऊपर जो है i20 की बैजिंग आपको जो है देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा अपने स्पोर्ट वेरिएंट के अंदर अगर आप बात करोगे ऑप्शनल वाले के अंदर तो स्पोर्ट और स्पोर्ट ऑप्शनल में यहाँ पे कोई भी बदलाव नहीं है। सेम आपको हाइपर स्टाइल अलॉय व्हील्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। सेंटर में Hyundai का लोगो आपको देखने को मिल जाएगा। अलॉय नहीं है ये, ये स्टील व्हील ही अंदर आप यहाँ पे देख सकते हो। कटिंग इस तरीके से की गई है ताकि आपको अलॉय व्हील्स लगे। बाकी आपको आगे डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, पीछे ड्रम ब्रेक्स आते हैं, A B S C B D standard आएगा। जो टायर हैं वो आपको मिलेंगे सीएट के सिक्योर ड्राइव सेक्शन में, आपको बता देता हूँ 195, 55 आर 16, 16 इंचेस के रिम का साइज यहाँ पे आपको आ जाता है। और A B S C B D वाली बात मैंने आपको कई बार बता रखी है। बाकी जो सस्पेंशन वगैरह आपको देखने को मिलेंगे, आगे मैकपर्सन आते हैं, पीछे आपको कपल टॉर्जन एक्सल बीम के साथ जो है दिए गए हैं। वो बेस वेरिएंट से लेकर टॉप एंड वेरिएंट तक बिल्कुल सेम ही आपको देखने को मिलेंगे। बाकी जो मिरर्स हैं वो आप देख लो, यहाँ पे सबसे पहले तो बॉडी कलर देखने को मिल जाते हैं, इंडिकेटर्स आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके एडजस्टमेंट की बात करोगे तो इसको आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट, ऑटो फोल्ड दोनों कर सकते हो। ग्लास वगैरह जो है आपको टिंटेड नहीं मिलेंगे जैसे बलिनो वगैरह के अंदर आते हैं। बाकी जो लोअर गार्निश है वो ज़रूर से मिल जाती है क्रोम फिनिश के साथ। बॉडी कलर आपके डोर हैंडल्स यहाँ पे दिए गए हैं। रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह आता नहीं है क्योंकि ये स्पोर्ट ऑप्शनल वेरिएंट है। अगर आप Asta वगैरह पे जाओगे तो वहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह का भी ऑप्शन मिल जाता है। और जो अपना बी पिलर है वो आपको मैट फिनिश के अंदर देखने को मिलेगा। सी पिलर पे भी अच्छे खासे ग्लास का व्यू आपको मिल जाता है। बाकी क्रोम यहाँ तक आप देख ही सकते हो। और साथ में एक और चीज़ आपको स्पेशल मिलेगी, मैंने कई बार आपको दिखाई है। बाकी इसको आप प्रेस करके भी खोल सकते हो, बट उसके लिए पहले अपनी कार जो है वो अनलॉक होनी चाहिए। आपके सामने करके दिखा देता हूँ मैं। अब आप जैसे इसको प्रेस करोगे तो ये अनलॉक हो जाएगा। बाकी पेट्रोल वगैरह पे आप पढ़ ही सकते हो। और साथ में ई ट्वेंटी को जो है ये सपोर्ट करता है। बाकी पीछे आ जाओगे तो पीछे से बिल्कुल गाड़ी जो है बिल्कुल आपको सेम देखने को मिलेगी, क्या कुछ मिल जाता है। सबसे पहली चीज़ तो आपको यहाँ पे जो है इसके अंदर शार्क फिन एंटेना देखने को मिल जाएगा स्पोर्ट ऑप्शनल वेरिएंट के अंदर। LED based high mount stop lamp आपको दी गई है। इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको डिफॉगर मिल जाता है, बट वाइपर नहीं आता है। बाकी सेंटर में बात करोगे तो Hyundai का लोगो आप देख सकते हो।
स्पोर्ट वेरिएंट की बैजिंग आती है, बट कोई भी ऑप्शनल वेरिएंट की बैजिंग जो है नहीं आती है। बाकी जो अपनी टेल लाइट्स हैं वो बिल्कुल आपको सेम देखने को मिलेंगी, जेड शेप में एलईडी टेल लाइट्स हैं। इंडिकेटर्स आप यहाँ पे देख सकते हो, बैक लाइट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और सेफ्टी रिफ्लेक्टर्स की बात करोगे तो वो आप यहाँ पे देख लो, सेफ्टी में पीछे आपको दो सेंसर्स मिल जाते हैं। थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग ज़रूर से की गई है। और नीचे लेके चलूँ तो ये वाला पार्ट आपको पूरा जो है पियानो फिनिश के अंदर देखने को मिलता है। ये मैंने आपको स्पोर्ट वेरिएंट के अंदर भी दिखाया था। बाकी कैमरा ज़रूर से मिल जाता है, येलो फिनिश में डिफ्यूज़र देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से आपको जो है यहाँ पे इंसर्ट दिए गए हैं। बाकी अपना जो एग्जॉस्ट टेल पाइप है वो आपको इस जगह पर देखने को मिलता है। और एक बार अंडर बॉडी चेक कराऊँ तो ऐसा मिलेगा आपको इसका कुछ रियर सस्पेंशन। तो पीछे तो आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। बाकी एक चीज़ और दिखा देता हूँ, रियर ग्लास पे भी आपको Hyundai का लोगो जो है देखने को मिल जाता है। अब एक बार बूट को अनलॉक करते हैं, एक बार गाड़ी फिर से अनलॉक करनी पड़ेगी, एक बार दोबारा कर लेते हैं। अब आप बटन प्रेस करोगे तो एक बार में ही जो है बूट अपना अनलॉक हो जाता है। यहाँ पे दिया गया इसका बटन, यहाँ पे मिल जाएगा आपको इसका grab handle. Sport optional variant के अंदर आपको जो है पार्शल ट्रे भी देखने को मिल जाती है। इस जगह पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको जो है यूटिलिटी का हुक देखने को मिल जाएगा। और जो अपनी सीट है इस वाले वेरिएंट के अंदर वो आपको बेंच फोल्डिंग के साथ देखने को मिलती है। अगर आप Asta वगैरह पे जा रहे हो तो वहाँ पे आपको जो है अपनी सिक्सटी फोर्टी सीट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे भी सेम आपको यूटिलिटी का हुक मिल जाएगा। बाकी सेफ्टी रिफ्लेक्टर्स वगैरह आप देख ही सकते हो। एक बार स्पेयर व्हील वगैरह मैं आपको दिखाता हूँ। सो, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे मिलेगा इसका स्पेयर व्हील, ब्रिज स्टोन का अपना इकोपिया ई पी फिफ्टी वाला टायर यहाँ पे आपको मिल जाता है। सेक्शन में बता देता हूँ, थोड़ा सा सेक्शन में फ़र्क है, अगर आपको दिख जाए एग्जैक्ट तो यहाँ पे आप देख लो, यहाँ पे आपको जो है one eighty five, sixty five R fifteen, ये सेम बलेनो के अंदर जो अपने डेल्टा वेरिएंट वगैरह के अंदर आता है, या आप अगर बेस वेरिएंट के अंदर जाओगे Magna वगैरह जो आता है उसके अंदर भी आपको जो है सेम साइज़ का देखने को मिलता है। तो बाकी के जो चार टायर हैं वो टॉप एंड वेरिएंट वाले आपको मिलते हैं, और जो स्पेयर व्हील है वो आपको थोड़ा छोटा मिलेगा कॉस्ट कटिंग की वजह से। बाकी अब मैं आपको जो है इसका बूट स्पेस और थोड़ा सा बता देता हूँ आपको ताकि आइडिया लग जाए। यहाँ पे जो है आपको 351 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है, जिसको कि आप जो है सीट फोल्ड करने के बाद एक्सटेंड भी कर सकते हो, ये अच्छी चीज़ है। तो यहाँ पे तो यही सारी चीज़ें मिलेंगी, कुछ बदलाव नहीं है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको जो है इमरजेंसी एग्जिट का ऑप्शन मिल जाता है। ग्रैब हैंडल मैंने आपको दिखाई दिया था। बूट को कर देते हैं बंद। अब आ जाते हैं अपने राइट साइड में। एक बार जो है आप कंप्लीट कार देख लो, इस साइड से बिल्कुल आपको सेम देखने को मिलती है। सेम i20 की बैजिंग आपको जो है रनिंग बोर्ड पे भी देखने के लिए मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके डायमेंशंस की, तो यहाँ पे आपको जो है 3.99 मीटर की लेंथ देखने को मिल जाती है। और हाइट की बात करोगे तो यहाँ पे आपको जो है 1.5 मीटर की हाइट देखने को मिलेगी, जो कि बेस वेरिएंट से लेकर टॉप एंड वेरिएंट तक सेम आती है, कोई भी बदलाव नहीं है। ग्राउंड क्लियरेंस मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आपको जो है 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है, जो कि ठीक है, नीचे से लगने की इतनी शिकायत नहीं आएगी। बट अगर आपके यहाँ पे रास्ते वगैरह थोड़े ख़राब हैं या टूटे फूटा पैच है तो वहाँ पे नीचे से लगने की शिकायत ज़रूर से आ सकती है। बाकी एक बार आप अप्रोच एंगल वगैरह भी इसका देख लो, बहुत कम आपको जो है इसके अंदर देखने को मिलेगा। बट अगर आप सिटी वगैरह के तौर पर ले रहे हो तो तब कोई जो है दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी में तो आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी अपने ऑप्शनल वेरियंट के अंदर। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इंटीरियर पे। तो एक्सटीरियर में तो मैंने आपको दो चीज़ें गिनाई दी, एक तो आपको ऑटोमेटिक हेडलाइट जो है इसके अंदर एक्स्ट्रा मिल जाती है, बाकी एक सनरूफ एक्स्ट्रा आ जाता है। बाकी अब अंदर चल के और देख लेते हैं कि क्या कुछ आपको एक्स्ट्रा देखने का मिलेगा अपने ऑप्शनल वेरिएंट के कंपैरिजन में।
डोर थर्ड आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आपको कैसा लग रहा है, बिल्ड क्वालिटी वाइज कैसी है। बाकी सेफ्टी फीचर्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो आप एक बार डोर ट्रिम देख लो इसकी। यहाँ पे आपको जो है dual-tone ट्रिम का ऑप्शन मिल जाता है व्हाइट विद ग्रे के साथ। आ, कोई भी लेदर वगैरह का ऑप्शन नहीं मिलता है। पावर विंडो का स्विच आप देख सकते हो, सेम ग्रे फिनिश में आपको डोर लीवर यहाँ पे मिल जाएगा। सेंटर लॉकिंग का बटन आपको दिया गया है। नीचे बात करोगे तो यहाँ पे मिल जाएगा आपको इसका स्पीकर। इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको चार स्पीकर, दो ट्यूटर का म्यूजिक सिस्टम देखने को मिल जाता है, जो कि ठीक है। अगर आप टॉप एंड पे जा रहे हो Asta Asta ऑप्शनल पे, वहाँ पे जो है बोस का म्यूजिक सिस्टम आता है। बाकी नीचे वन लीटर का बोतल होल्डर आपको देखने को मिल जाएगा। और जो अपनी सीट्स हैं वो आपको dual-tone देखने को मिलती हैं फैब्रिक अपॉसिटी के साथ। आइसोफिक्स एलसेट माउंटिंग्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको जो है फिक्स्ड हेडरेस्ट आते हैं, बट अगर आप Asta पे जा रहे हो तो वहाँ पे आपको जो है एडजस्टेबल का ऑप्शन मिलता है। सेंटर में कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह नहीं आएगी। और अपनी roof की बात करोगे तो ऑलमोस्ट प्लेन roof मिलती है। सेंटर में एक आपको जो है हेलोजन बेस्ड लाइट मिल जाएगी, सनरूफ आप देख सकते हो। और इस जगह पे बात करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेंगे ओपनेबल ग्रैब हैंडल, कोटुक भी आपको दिया गया है बट सॉफ्ट ओपनिंग के साथ नहीं आते हैं। इस जगह पे बात करोगे तो सेम आपको ग्रैब हैंडल मिल जाएगा। अब बात करते हैं सेफ्टी फीचर्स की, तो सबसे पहले तो इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको छह एयरबैग स्टैंडर्ड मिलते हैं। A B S, E B D, traction control, auto engine start stop, ये भी आपको स्टैंडर्ड देखने को मिलेगा। और जो सीट बेल्ट्स हैं वो आपको थ्री पॉइंटर देखने को मिलती हैं सभी पैसेंजर के लिए, प्री टेंशन है लो लिमिटर के साथ। ये वाली सीट मेरे हाइट से एडजस्ट है तो स्पेस आप देख ही सकते हो। तो सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारी चीज़ आपको मिल जाती हैं। बाकी अगर आपकी हाइट थोड़ी बहुत ज़्यादा भी है तो भी आपको इसके अंदर जो है दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी अंडर थाई सपोर्ट की बात करोगे तो आपको डिसेंट देखने को मिलेगा। अब मैं आपको सेंटर कंसोल और दिखा देता हूँ इसका। सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख लो, यहाँ पे आपको जो है दो एसी वेंट्स देखने को मिल जाते हैं, जिसके फ्लो को आप इस तरीके से जो है कंट्रोल कर सकते हो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। पे आपको जो है फोन रखने के लिए स्पेस मिल जाती है। एक जो है चार्जिंग पोर्ट आपको दिया गया है जो कि इल्यूमिनेटेड आपको मिलेगा। और जो फ्लोर हम्प है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, लगभग तीन से चार इंची के आसपास का देखने को मिलता है। साथ में चौड़ा भी अच्छा खासा है, तो जो बीच में बंदा बैठेगा वो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो सकता है, बट अगर आप बच्चे को बैठा रहे हो तो कोई ऐसी दिक्कत जो है नहीं आने वाली है। और जो फ्रंट के आपके हेडरेस्ट हैं दोनों, वो आपको एडजस्टेबल देखने को मिल जाते हैं, तो ये चीज़ है। उसके अलावा ड्राइवर वाली सीट पीछे जो है कोई भी पॉकेट नहीं मिलती है। को ड्राइवर सीट के पीछे आपको ज़रूर से जो है पॉकेट देखने के लिए मिल जाएगी। सो रियर में तो आपको ऑप्शनल वेरिएंट के अंदर ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। मैंने सेफ्टी वाली चीज़ें भी आपको बता दी, कौन कौन से फीचर्स जो है आपको स्टैंडर्ड देखने को मिलेंगे बेस वेरिएंट से। अब हम चल लेते हैं अपने ड्राइवर साइड पे, वहाँ पे चल के और देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख लो, यहाँ पे आपको जो है फिजिकल की लगाने का ऑप्शन मिल जाएगा। Hyundai का लोगो आप देख सकते हो। अंदर चलें उससे पहले आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको जो है अपने मैनुअल सीट के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। साथ में हेडलाइट लेवलर आपको दिया गया है, रिक्लाइन एंगल आप चेंज कर सकते हो। और ड्राइवर सीट के अंदर भी आपको जो है एयरबैग की बैजिंग देखने को मिल जाती है। अब अंदर चलें उससे पहले सीट को थोड़ा सा कर लेते हैं पीछे। यहाँ पे आपको जो है मैनुअल वेरिएंट है तो तीन पेडल्स देखने को मिल जाते हैं, साथ में डेड पेडल आप देख सकते हो।
और यहाँ पे दिया गया है इसका लीवर, इसको पुल करके आप जो है अपना बोनट खोल सकते हो। ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाएगा, ऑटो इंजन स्टार्ट बटन आपको दिया गया है, साथ में हेडलाइट लेवलर आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी एक बार आप डोर को कर लेते हैं क्लोज, डोर थर्ड आप कमेंट में बता सकते हो। इस जगह पे बात करोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा फर्क है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको चारों पावर विंडोज मिल जाती हैं, ऑटो अप ऑटो डाउन आपको ड्राइवर साइड वाली दी गई है एंटी पिंच फंक्शन के साथ। जूम करके और दिखा देता हूँ। यहाँ पे बात करोगे तो लॉक अनलॉक करने के ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। ORVM के सारे कंट्रोल्स हैं, ऑटो फोल्ड का बटन आपको इस जगह पे दिया गया है, चाइल्ड सेफ्टी का बटन मिल जाएगा, सेम आपको डोर लीवर दिया गया है। एक और फर्क दिखाऊं तो इस जगह पे आपको जो है अपने लेदर का यूज मिल जाता है सिंगल स्टिचिंग के साथ, जबकि जब मैं पीछे था तब मैंने आपको दिखाया होगा वहाँ पे जो है लेदर का ऑप्शन नहीं आता है। अपने ड्राइवर एंड को ड्राइवर दोनों साइड पे आपको जो है लेदर का यूज मिल जाता है। इसके लिए अपनी राय कमेंट में शेयर कर देना, यहाँ पे दिया गया है अच्छा है कि नहीं। बाकी पीछे भी देना चाहिए था मेरे हिसाब से। और फिजिकल की लगाना चाहते हो तो उसका ऑप्शन आपको यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी एक बार अल्ट्रा वाइड में कर लेते हैं। डैशबोर्ड वगैरह देख लो, सारी चीज़ आपको सेम मिलने वाली है। इंफोटेनमेंट वगैरह भी आपको बिल्कुल सेम मिलेगा। ऊपर बात करोगे मैनुअल डिमिंग IRVM आ जाता है। इस जगह पे आपको जो है सनग्लास होल्डर दिया गया है। हेलोजन बेस दो आपको लाइट्स मिल जाएंगी, सनरूफ के कंट्रोल्स हैं। इस तरीके से आप जो है अपने ब्लाइंड को हटा सकते हो मैनुअली। बाकी सनरूफ जो है इलेक्ट्रिकली जो है ऑपरेट होती है। इस जगह पे बात करोगे तो टिकट होल्डर आपको देखने को मिल जाएगा। और इस जगह पे दिखाऊं तो वैनिटी मिरर मिल जाता है, साथ में एडजस्टमेंट वगैरह देख लेते हैं तो उसका ऑप्शन नहीं मिलता, साथ में इतनी ओपनिंग जो है यहाँ पे रह जाती है। तो इसके लिए आप अपनी राय कमेंट में शेयर कर देना। ऑटोमेटिक एसी वगैरह आपको इस वाले वेरिएंट से मिलता है, वो तो आपको जो है अपने स्पोर्ट वेरिएंट से देखने को मिल जाता है। बाकी दो एसी वेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इस जगह पे बात करोगे तो यहाँ पे आपको जो है C type fast charging port दिया गया है। एक बार मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। फोकस अब आपको दिख जाएगा, ट्वेल्व का एक पावर आउटलेट मिल जाएगा। और इस जगह पे बात करोगे तो एक यूएसबी का ए टाइप चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। तीसरी खास चीज़ दिखाऊं अपने स्पोर्ट ऑप्शनल वेरिएंट की तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो। इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको वायरलेस चार्जर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। तो इस चीज़ के लिए अपनी राय जो है कमेंट में शेयर कर देना। एक बार ज़रा चाबी को निकाल लेते हैं। और यहाँ पे बात करोगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको इसका फाइव स्पीड का मैनुअल Transmission. इसके अंदर आपको अपना ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर का ऑप्शन भी मिल जाता है। सेम डार्क ग्रे फिनिशिंग का यूज़ मिल जाएगा। दो कप होल्डर्स हैं जो कि आपको थोड़े से डिफरेंट देखने को मिलेंगे, एक बड़ा वाला है ये वाला, ये आपको थोड़ा छोटा मिलेगा। मैनुअल हैंड ब्रेक दिया गया है, सेम फिनिशिंग यहाँ पे भी मिल जाती है। आर्म रेस्ट आपको यहाँ पे आ जाएगी। और इस जगह पे बात करोगे तो इतना कुछ आपको स्पेस भी इसके अंदर देखने को मिल जाता है। बट स्लाइडिंग की बात करोगे तो वो चीज़ नहीं मिलती है। और जो ग्लो बॉक्स का साइज़ है वो आप देख सकते हो, साथ में कूल्ड आपको मिल जाता है, सारे पेपर्स वगैरह। और, और जो अपनी first aid, first aid kit है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाती है। अब एक बार जल्दी से जो है गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं ताकि आपको सारी चीज़ें जो हैं इसके बारे में समझ में आ जाएँ। तो गाड़ी फ़िलहाल मैंने ऑन कर लिया, आप देख सकते हो जो अपना इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह है वो सेम आपको टेन इंचेस वाला जो है स्क्रीन वाला देखने को मिलेगा। क्या कुछ ऑफर करता है उसके ऊपर आएंगे, बट उससे पहले इसको थोड़ा सा कम कर लेते हैं।
ताकि आपको आवाज़ अच्छे से आए। इसको कर देते हैं कन्फर्म। अब आपको जो है सारी चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। इंफोटेनमेंट में ज़्यादा कुछ खास नहीं है, इसके अंदर आपको वायरलेस कनेक्टिविटी के साथ एप्पल कारप्ले एंड्रॉइड ऑटो देखने को मिल जाता है। अपने ब्लू लिंक वाले फीचर्स नहीं आते हैं, यूएसबी, एफएम, ऑक्स वगैरह ये सारी चीज़ आप ऑपरेट कर सकते हो, सिर्फ ऑक्स को छोड़ के वो थोड़ा सा गलती हो गई थी। यहाँ पे आप देखोगे तो कुछ शॉर्टकट बटन्स आपको मिल जाएंगे, स्लीक, ट्रैक और सेटअप वगैरह चेंज करने का। इस जगह से आप इस तरीके से ट्यूनिंग वगैरह में चेंज कर सकते हो। बाकी राइट साइड में बात करोगे तो यहाँ पे रेडियो, मीडिया, फेवरेट के बटन है, फेवरेट का बटन आपको इस जगह पे मिल जाता है। और इसको प्रेस करके रखोगे इस तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ तो ये बंद भी हो जाता है। बाकी दोबारा प्रेस कर दें तो ये ऑन हो जाएगा। बाकी आवाज़ वगैरह काम नहीं कर रही है क्यों, I think एक बार इधर इधर से ट्राई करके देखें तो I think media भी कनेक्टेड नहीं है, इस वजह से काम नहीं कर रही है। बाकी इंफोटेनमेंट में तो आपको ये सारी चीज़ें मिलती हैं। और जो अपना इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, सबसे पहले तो स्पीडोमीटर में आप देख लो 220 तक की मार्किंग आपको यहाँ पे मिल जाती है। और टेकोमीटर की बात करोगे तो 8 तक की मार्किंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। बीच में मल्टी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले है, क्या कुछ दिखाती है अभी उन सब चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले रेंज वगैरह ऊपर दिखा रही है, शिपिंग मोड, और यहाँ पे आपको आउटसाइड टेम्परेचर देख सकते हो, गाड़ी कितना चल चुकी है वो देख सकते हो। और इस वाले बटन को प्रेस करोगे तो एक सेकंड में टॉगल करके दिखा देता हूँ, अब आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले तो आप फ्यूल इकोनॉमी यहाँ पे देख सकते हो किलोमीटर पर लीटर में, auto start stop, driving info, accumulated info, तो ये बेसिक सी चीज़ें मिल जाएंगी। उसके अलावा यहाँ पर टीपीएमएस वगैरह आपको मिल जाएगा, same light, door, convenience, service interval, other feature, same Hyundai group वाले फीचर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। बाकी एक और बार प्रेस कर देते हैं इसको। सो यही बेसिक सी चीज़ें हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपको जो है अपना क्रूज कंट्रोल भी देखने को मिल जाता है। इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। एक बार फोकस कर देते हैं ज़रा, अब आपको एग्जैक्ट देखने को मिल जाएगा। ऑटोमेटिक हेडलाइट के कंट्रोल्स यहाँ पे आपको दिए गए हैं। यहाँ पे बात करोगे तो वाइपर्स के कंट्रोल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। सो इंटीरियर में आपको एक चीज़ एक्स्ट्रा मिलेगी, एक तो आप ये देख सकते हो, सॉरी दो चीज़ें, वायरलेस चार्जर, उसके अलावा क्रूज कंट्रोल। अपने स्पोर्ट वेरिएंट के अंदर क्रूज कंट्रोल I think नहीं आता अगर मैं सही हूँ तो, बाकी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा जो भी डिफरेंस वगैरह है। बाकी इग्निशन को तो कर देते हैं बंद। देखो इसके अलावा ज़्यादा कुछ आपको मिलता नहीं है अपने स्पोर्ट ऑप्शनल वेरिएंट के अंदर, खाली पैंतीस हज़ार रुपये का डिफरेंस है। तो ये तीन चार चीज़ें आप लगा के चल सकते हो। उसके अलावा अपने स्टीयरिंग व्हील की एडजस्टमेंट और दिखा देता हूँ लास्ट। यहाँ पे आपको सिर्फ टिल्ट का ऑप्शन मिलता है, टेलीस्कोपिक नहीं दिया गया है। और कुछ रह गया हो पूछना चाहते हो कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछ लेना, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से दे दूंगा। अब एक बार बोनट को खोल लेते हैं, बोनट में और दिखा देता हूँ क्या कुछ आपको मिल जाता है। सो उठाते हैं बोनट को। वैसे देखो मैंने आपको कई बार बताया है, देख लो आपको कुछ इस तरीके का जो ओवरऑल इंजन है देखने को मिलेगा। यहाँ से फिल करोगे आप इसके अंदर कूलेंट। एक्सटर्नल बैटरी है, वॉशर फिल करना चाहते हो तो उसका ऑप्शन आपको इस जगह पे दिया गया है। और यहाँ पे आप देख लो इंसुलेशन वगैरह नहीं मिलती, ना ही कोई खास ज़्यादा वेट है इसके अंदर। सेफ्टी वाइज डिसेंट आप बोल सकते हो। बिल्ड क्वालिटी में ग्लोबल एनकैप की सेफ्टी रेटिंग की बात करोगे तो i20 को जो है 3 स्टार मिले हैं अपनी सेफ्टी रेटिंग में। बट उस टाइम पे जो छः एयर बैग वाली चीज़ और ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह और कुछ छोटे मोटे features 3 point seat belt type के, वो जो है उस टाइम पे स्टैंडर्ड नहीं थे। अब जो है Hyundai ने अपने सभी कार्स में जो है ये मैंडेटरी कर दिया, जैसे 3 पॉइंट सीट बेल्ट और छः air bag, A B S, C B D वाली चीज़ तो बहुत पहले से है, तो उससे हो सकता है कुछ फ़र्क पड़े। बाकी सेफ्टी रेटिंग मैंने आपको बताई दी है। अब थोड़ा सा इंजन के बारे में और बता देता हूँ। यहाँ पर मिलेगा आपको 1.2 लीटर का inline 4 cylinder naturally aspirated petrol engine, जिसके पावर फिगर्स की बात करोगे तो 81 bhp की पावर आपको यहाँ पे देखने को मिलती है और 130 Nm का टॉर्क आपको इस इंजन से देखने को मिलेगा। अगर ये पावर फिगर्स थोड़े से आपको कम लग रहे हैं तो इसके अंदर एक ऑल्टरनेटिव ऑप्शन मिल जाता है Hyundai i20 N line के नाम से, जिसके अंदर आपको वेन्यू वाला जो है 1.0 टर्बो इंजन का ऑप्शन जो आता है वो देखने को मिलेगा। वहाँ पे पावर फिगर्स थोड़े से ज़्यादा हैं और थोड़े से कॉस्मेटिक ट्यूनिंग वगैरह भी की है सस्पेंशन वगैरह में, तो उसके लिए भी अगर आप जा सकते हो अगर आपको थोड़ी बहुत परफॉर्मेंस वगैरह या यूनिक कार थोड़ी सी चाहिए। बाकी यहाँ पे तो आपको ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। एवरेज बता देता हूँ, ये एवरेज आपको थोड़ा सा अच्छा दे देगा। जो कंपनी क्लेम कर रही है वो 20 का एवरेज क्लेम कर रही है इसके 35 लीटर के पेट्रोल टैंक से। रियल लाइफ में आप चल लगा के चलो 17 से 18 का एवरेज आप इजीली इससे जो है निकाल सकते हो। और स्टैंडर्ड वारंटी वगैरह की बात करोगे तो कंपनी जो ऑफर कर रही है वो एक लाख किलोमीटर तीन साल, जिसको कि आप पाँच साल तक के लिए इजीली एक्सटेंड भी करा सकते हो। सो, कैसी लगी आपको Hyundai i20 Sport optional variant के अंदर, कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता सकते हो। सो, अपनी राय भी ज़रूर से शेयर कर देना, ताकि जो भी बंदा प्लान लेने के लिए प्लान कर रहा है i20 Sportz Optional, क्या उसको उसके ऊपर पैंतीस हज़ार रुपये खर्च करने चाहिए कि नहीं करने चाहिए, उसके लिए अपनी राय ज़रूर से शेयर करना ताकि सभी की जो है हेल्प हो जाए। तो कर देते हैं आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका थैंक यू सो मच. मिलेंगे एक और ऐसी नई वीडियो के अंदर।